Hello students, welcome to my channel. बच्चों, क्लास ट्वेल्थ के लिए मॉडल पेपर उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद यानी यूपी बोर्ड ने जारी कर दिया है, लेकिन अभी तक सभी पेपर जो है इंग्लिश वर्जन के जारी किए गए हैं। तो आइए आज हम फिजिक्स, जिसका विषय कोड है एक सौ इक्यावन, इसका डाउनलोड इंग्लिश वर्जन, ये पेपर को हम डाउनलोड करते हैं। और यह हिंदी वर्जन नहीं आया है, इसलिए इस पेपर को मैंने हिंदी वर्जन में आप लोगों के लिए किया है और इसका पूरा सलूशन आपके लिए लेकर के आया हूं। तो ये है मॉडल क्वेश्चन पेपर 2021-22 क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स, समय तीन घंटे पंद्रह मिनट, पूर्णांक सत्तर। पहले के पंद्रह मिनट दिए जाते हैं बच्चों को पेपर को पढ़ने के लिए। इंस्ट्रक्शंस है, सभी क्वेश्चंस कंपलसरी हैं। पांच सेक्शन में बटा हुआ है, ए बी सी डी ई, यानी हिंदी में यह अ ब स द य, इन पार्टों में बटा हुआ है। जो अ सेक्शन होगा यह मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होगा, बी वाला जो है वन मार्क्स क्वेश्चन होगा, सी वाला शॉर्ट आंसर टाइप वन होगा और डी वाला शॉर्ट आंसर टाइप टू और E section long answer question होगा जो कि फाइव मार्क्स का होगा। और इसमें इंटरनल चॉइस दी जाती है, उस चॉइस में से आपको एक पार्ट करना होता है। तो ये है section A, section B, section C, section D और इसके ये क्वेश्चन है इंग्लिश में। अब आइए इसको मैं हिंदी वर्जन आपके लिए बताता हूं। तो यह है फिजिक्स सैंपल पेपर 2021-22 के लिए जो कि यूपी बोर्ड ने रिलीज किया है इंग्लिश मीडियम के लिए, और इसका हिंदी वर्जन ये आपके समक्ष प्रेषित है, भौतिक विज्ञान। अब इसमें ये पूरे इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। खंड अ, सभी खंडों के उत्तर दीजिए। इसमें जो है क ख ग घ अंग ये और च, छह क्वेश्चंस होंगे और इसमें आपको सही विकल्प पर निशान लगाना होगा। तो क्वेश्चन नंबर वन का क है, निम्नलिखित विद्युत चुंबकीय तरंगों में न्यूनतम तरंग दैर्ध्य है, पराबैंगनी, एक्स किरणें, माइक्रो तरंगें, गामा किरणें। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर, गामा किरणें। किसी कण का संवेग p है तो द्रव्य तरंग की तरंग दैर्ध्य होगी, तो p बराबर h बाई लैम्डा या लैम्डा बराबर h बाई p, तो option number one h by p। Kirchhoff का प्रथम नियम संरक्षण नियम पर आधारित है, मतलब किस संरक्षण नियम पर आधारित है? तो किरचॉफ के प्रथम नियम में यह धारा से संबंधित है, धारा जो है आवेश से संबंधित है, यानी यह आवेश संरक्षण के नियम को बताता है। थर्ड ऑप्शन होगा।
घ, पीएन संधि डायोड में पश्च संतृप्त धारा द्वारा केवल होती है, किसके द्वारा? तो यह अल्पसंख्यक आवेश वाहक के द्वारा होती है। पी टाइप तथा एन टाइप में बहुसंख्यक आवेश क्रमशः होते हैं। तो पी टाइप में कोटर होते हैं और एन टाइप में इलेक्ट्रॉन होते हैं, यानी कोटर एंड इलेक्ट्रॉन, यानी ऑप्शन नंबर थ्री। मीटर सेतु का तार बना होता है लोहा, तांबा, मैंगनीन या यूरेका या स्टील। तो यह एलाय का बना होता है, मैंगनीन या यूरेका। खंड ब, बामर श्रेणी की न्यूनतम तरंग दैर्ध्य बताइए। एकल गोलीय सतह के अपवर्तन का सूत्र लिखिए। एक उदाहरण द्वारा आइसोटोप की व्याख्या कीजिए। विभेदन क्षमता के अनुसार रेडियो एक्टिव तरंगों को बढ़ते क्रम में लिखिए। किसी संधारित्र की धारिता कैसे बढ़ाई जा सकती है? एंड गेट के लिए तार्किक प्रतीक, बुलियन विचार तथा सत्यता सारणी बताइए। तो इस तरह से खंड स, खंड द, ये क्वेश्चंस इसमें दिए गए हैं। अब इसका देखें आप आंसर। तो उसके पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे लाइक और सब्सक्राइब कर लें और देखें ये सलूशन। तो फर्स्ट ऑप्शन हम लिखेंगे कैसे? क, चौथा ऑप्शन गामा किरणें, ख फ़र्स्ट एच बाई पी, ग थर्ड आवेश, घ फ़र्स्ट अल्पसंख्यक आवेश वाहक, अंग थर्ड कोटर इलेक्ट्रॉन और च मैंगनीन या यूरेका। खंड ब के आंसर देखें तो इसमें बोला है कि बामर श्रेणी की सबसे छोटी, तो बामर श्रेणी की सबसे छोटी से तात्पर्य हुआ कि कहां से आएगी, वह N2 बराबर इंफिनिटी से प्राप्त होगी। इसका मतलब है कि वन अपान लैम्डा मिनिमम बराबर आर वन अपान टू का square minus one upon N two square, N two infinite हो जाएगा तो R into one by four यानी आर बाई फोर, और लैम्डा मिनिमम इसका रेसिप्रोकल फोर अपान आर और आर का मान one point zero nine seven ten to the power seven और इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो आ जाता है तीन हजार छह सौ अड़तालीस अंगस्ट्राम। एकल गोलीय सतह के अपवर्तन का सूत्र लिखिए तो n upon V minus one upon U equals to N minus one by R. N उसका निरपेक्ष अपवर्तनांक, आर रेडियस ऑफ कर्वेचर और U object distance, V image distance. एक उदाहरण द्वारा आइसोटोप की व्याख्या कीजिए। तो एक ही तत्व की वे परमाणु जिनके परमाणु क्रमांक समान होते हैं परंतु परम, द्रव्यमान द्रव्यमान संख्या जो है वह भिन्न भिन्न होते हैं, उन्हें समस्थानिक कहते हैं या आइसोटोप कहते हैं। जैसे हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक protium, deuterium, tritium, one H one, one H two and one H three. इसमें आप देख रहे होंगे कि इनका जो एटॉमिक नंबर है वह सबके लिए बराबर है, तीनों में बराबर है। इसका मतलब है कि यह आइसोटोप्स हैं।
घ, विभेदन क्षमता के अनुसार रेडियो एक्टिव तरंगों को बढ़ते क्रम में लिखिए। तो सबसे ज़्यादा पेनिट्रेटिंग कौन होगा? गामा, उससे कम बीटा और सबसे कम अल्फ़ा। तो alpha is less than beta is less than gamma. किसी संधारित्र की धारिता कैसे बढ़ाई जा सकती है? तो संधारित्र में दोनों प्लेटों के बीच की दूरी को कम करके तथा प्लेटों के बीच परावैद्युत पदार्थ भरकर संधारित्र की धारिता बढ़ाई जा सकती है। एंड गेट के लिए तार्किक ये लॉजिक गेट आपको बनाना है तो ये डी का शेप बनेगा, दो इनपुट होंगे और एक आउटपुट y equal to ये एंड गेट है तो ये इनटू हो जाएगा। एंड गेट है तो ये ए इंटू ये ए इंटू बी हो जाएगा। यहाँ पर ए इंटू बी ये इंटू हो जाएगा ए इंटू बी। अब इस तरह से जो है ए बी, अब ज़ीरो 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 आ जाएगा, zero one zero one zero zero one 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 आ जाएगा। सो वैद्युत फ्लक्स किसे कहते हैं और ऋणात्मक वैद्युत फ्लक्स से क्या तात्पर्य है? तो किसी वैद्युत क्षेत्र में किसी काल्पनिक पृष्ठ से, पृष्ठ के लंबवत दिशा में गुजरने वाली कुल वैद्युत रेखाओं की संख्या को उस पृष्ठ से बद्ध वैद्युत फ्लक्स कहते हैं। इसका मात्रक न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कुलाम होता है और ऋणात्मक फ्लक्स का अर्थ होता है कि वैद्युत बल रेखाएँ पृष्ठ में अंदर की ओर प्रवेश कर रही हैं। बाहर निकलेंगे तो धनात्मक और अंदर की तरफ़ प्रवेश कर रही हैं तो ऋणात्मक होता है। तो ऋणात्मक फ्लक्स से तात्पर्य है कि वैद्युत बल रेखाएँ पृष्ठ के अंदर प्रवेश कर रही हैं। ख, दिया गया है धारा पाँच एम्पियर, समय एक मिनट, कितने इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहे हैं? तो Q बराबर I into T होता है, Q बराबर एन ई, तो N into E बराबर I into T, तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या हो गया N बराबर I T अपान ई, और यहाँ पर ये मान रख दिया गया तो यह आ गया 1.875 point eight seven five into ten power twenty one electron. ग, बामर श्रेणी के लिए one upon lambda equals to capital R one upon two का square minus one upon N का स्क्वायर। एन का मान थ्री फोर फाइव से शुरू होगा, तो द्वितीय रेखा के लिए पहली रेखा तीन पर मिलेगी, द्वितीय रेखा चार पर मिलेगी, तो एन का मान रखेंगे चार, और जब एन का मान चार रखेंगे तो ये हमें मिल जाएगा one by lambda equals to R one upon two का square minus one upon four का स्क्वायर, तो capital R one upon four minus one upon sixteen, तो ये मिल जाएगा आपको जो है एलसीएम ले लेंगे सोलह, चार में से एक गया तीन, थ्री आर अपान सिक्सटीन, तो ये हो जाएगा।
तीन का घ, डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य के लिए व्यंजक प्राप्त कीजिए। तीसरे का घ जो है यह है तो इलेक्ट्रॉन की डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य, तो इसमें आपने पढ़ा है कि द्रव्य कण से संबद्ध डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य लैम्डा बराबर एच बाई एम भी होती है, जहां एम कण का द्रव्यमान और भी वेग है। तो अगर इसकी गतिज ऊर्जा को अगर हम देखें तो के बराबर one upon two M V square और ये बराबर ई वी के होता है, तो भी बराबर under root two K by M और के की जगह पर ई वी तो two E V by M, P equals to M V, तो भी के जगह पर ये वैल्यू पुट कर देंगे तो M into under root two E V upon M, और एम को अगर अंदर ला दें तो एम का स्क्वायर हो जाएगा, एक एम कट जाएगा, तो टू ई एम वी। अब इलेक्ट्रॉन से संबंधित डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य लैम्डा बराबर एच बाई पी, तो एच बाई एम भी, भी के जगह पर इसका मान रखेंगे तो ये मिलके आ जाएगा H upon under root two M K. और अगर के की वैल्यू हम पुट कर देते हैं ई के टर्म में तो H upon under root two E M V. यदि वेग के साथ द्रव्यमान में परिवर्तन को नगण्य माना जाए तो गतिक द्रव्यमान जो रेस्ट मास है उसके बराबर हो जाएगा। तब इलेक्ट्रॉन से संबद्ध डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य लैम्डा बराबर H upon under root two E M naught into V. अगर हम यहां पर ई एम not और एच का मान रख दें तो यह आ जाता है 12.27 अपॉन अंडर रूट we angstrom, जहां पे भी जिस विभवांतर से उसको त्वरित किया गया है यह विभवांतर होता है। चार का क, संपर्क में रखे दो पतले लेंसों के संयुक्त फोकस दूरी के लिए सूत्र। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। संपर्क में रखे दो पतले लेंसों की संयुक्त फोकस दूरी। तो सबसे पहले तो आप इस तरह से फिगर बनाएंगे। अब पहले आप ये मान लेते हैं कि दूसरा सरफेस नहीं है, तो पहले के थ्रू यू ऑब्जेक्ट डिस्टेंस पर ये मान लेते हैं कि जो इमेज है वह इमेज बन रहा है आई, ये आई पर बन रहा है, यानी भी डिस्टेंस पर। तो इसके लिए क्या फार्मूला बनेगा? फार्मूला इसके लिए बनेगा वन अपान, ये पहला भी डैश पे माना गया तो one upon V dash minus one by U equals to one by F one. अब दूसरे लेंस के सामने यह I dash वस्तु का काम करेगा, आभासी वस्तु का कार्य करेगा और इसका इमेज ये बनाएगा आई पर। तो इस तरह से ये दूसरा बनेगा one upon V minus one upon V dash equals to one upon F two. अब क्या करें, इन दोनों को जोड़ देते हैं। तो जब जोड़ देंगे तो भी डैश वाला टर्म जो है वन अपान भी डैश और यहां से minus one upon V dash ये कट जाएगा, ये मिल जाएगा one upon V minus one upon U equals to one by F one plus one upon F two, और यही जो है कैपिटल एफ के बराबर होगा। तो इस तरह से कंपेयर कर दें तो one upon F equals to one upon F one plus one upon F two. इस सूत्र से संयुक्त लेंस की फोकस दूरी एफ ज्ञात कर सकते हैं। अब इसमें अगर हम एक कॉन्वेक्स रखें, दूसरा कॉन्केव रखें या दोनों कॉन्केव रखें तो F1 और F2 का मान रख करके हम उसे फाइंड कर सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर चार का ख, आइंस्टीन का प्रकाश वैद्युत समीकरण, इसमें एनर्जी के लिए जो इक्वेशन आता है उसको आपको प्रूफ करना है। तो प्रकाश वैद्युत उत्सर्जन की आइंस्टीन द्वारा व्याख्या, यह क्वांटम मॉडल के सिद्धांत पर किया गया, जहाँ पर यह कहा गया कि ऊर्जा के छोटे छोटे पैकेट या बंडलों के रूप में चलता है, जिन्हें फोटान कहते हैं। प्रत्येक फोटान की ऊर्जा एच न्यू होती है और जहाँ एच प्लांक नियतांक और न्यू प्रकाश की आवृत्ति होती है। तो आइंस्टीन के अनुसार यह कहा गया कि जब फोटान इस पर आपतित होता है तो वह अपनी पूरी की पूरी ऊर्जा किसी इलेक्ट्रॉन को दे देता है और वह इलेक्ट्रॉन सरफेस तक आने में कुछ ऊर्जा खर्च करता है और जो ऊर्जा बचती है वह जो इलेक्ट्रॉन को देता है वह उसकी गतिज ऊर्जा के रूप में बाहर आ जाती है। तो इस तरह से एच न्यू ऊर्जा जो है W plus ई के यानी कार्यफलन और ई के गतिज ऊर्जा के बराबर हो जाती है। तो ई के बराबर एच न्यू माइनस डब्ल्यू। अब यहाँ पर कार्यफलन डब्ल्यू एच न्यू नाट होता है, तो अगर ये वैल्यू हम रख देते हैं तो ये E K equals to H nu minus H nu naught, H को कॉमन ले लेंगे तो H nu minus nu naught, तो इस तरह से ये ई के मिल गया। अब अगर इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान एम है, उसकी अधिकतम वेलोसिटी भी मैक्स है, तो अधिकतम गतिज ऊर्जा होगी one upon two M V max square. तो इसको बराबर कर देंगे इसके H nu minus nu naught, और यही इक्वेशन आइंस्टीन का प्रकाश वैद्युत समीकरण कहलाता है। चार का ग, चार के ग में यह कहा गया है कि कोई प्रकाश की किरण जब किसी सतह पर पड़ रही है, आपतित हो रही है, तो कुछ हिस्सा उसका अपवर्तित होता है, कुछ परावर्तित होता है। तो परावर्तित किरण और अपवर्तित किरण के बीच बनने वाला जो कोण है वह 90 डिग्री होगा, यानी IP plus R 90 degree होगा, इसको प्रूफ करना है। तो ये देखिए n बराबर sine IP upon sine R और n बराबर tan IP होता है ब्रूस्टर के नियम से, तो n बराबर sine IP upon cos IP। अब इसको हमने अपवर्तन यानी इसमें देखें IP इसके बराबर हो जाएगा, क्योंकि अपवर्तन कोण और परावर्तन कोण आपस में बराबर होते हैं। तो इस तरह से हम वैल्यू रख लेंगे cos IP equals to sine R, sine को कन्वर्ट करेंगे कास में तो कास 90 माइनस are, इस तरह से IP plus R equals to.
Question number चार का घ, इसमें पूछा है कि एम्पियर के परिपथीय नियम को लिखिए तथा इसके आधार पर अनंत लंबाई के ऋजु धारावाही तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात कीजिए। तो एम्पियर का परिपथीय नियम लिखेंगे। तो इस नियम के अनुसार चुंबकीय क्षेत्र प्रेरण बी का किसी बंद वक्र के लिए रेखीय समाकल यानी close dot integral B dot D L द्वारा घेरे गए क्षेत्रफल से होकर प्रवाहित नेट धारा आई का म्यू नाट गुना होता है, यानी closed integral B dot D L equals to mu naught I, जहां म्यू नाट निर्वात की चुंबकशीलता है। अब अनंत लंबाई के रिजु यानी स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर के लिए उसके सेंटर पर चुंबकीय क्षेत्र के लिए व्यंजक निकालना है। तो ये हम इसके लिए व्यंजक निकाल लेंगे।
किया जाएगा B equals to mu naught I upon two pi R. चार का अंग न्यूमेरिकल क्वेश्चन है। दिया गया है कि कुंडली का जो प्रेरकत्व है 40 मिली हेनरी है, इसको कन्वर्ट कर लेंगे। 40 गुणे दस की घात माइनस तीन हेनरी। धारा दो से बारह हो जाती है, यानी अंतर हो गया minus ten ampere. Delta T पाँच मिली सेकेंड है तो इसको कन्वर्ट कर लेंगे सेकेंड में तो five into minus three second. प्रेरित विद्युत वाहक बल ज्ञात करना तो equals to minus L D I by D T यानी delta I upon delta T. तो ये वैल्यू रखेंगे तो 40 गुणे दस की घात माइनस तीन गुणे डेल्टा आई माइनस टेन और ये five into minus three, इसको सॉल्व कर लेंगे तो आ जाएगा एट्टी वोल्ट। पाँच का क, पाँच के क में दिया गया है कि एक समतलोत्तल एक समतलोत्तल लेंस जिसकी फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर है, लेंस के पदार्थ का अपवर्तनांक एक दशमलव पांच है, तो उत्तल की वक्रता त्रिज्या बताइए। तो लेंस समतल उत्तल है तो जो पहला सतह होगा उसकी वक्रता अनंत होगी, are to को आर मान लिया, तो लेंस मेकर फार्मूला से one upon F equals to N minus one, one upon R one minus one upon R two, तो one upon twenty equals to one point five minus one, one upon infinity minus one upon R, one upon infinity zero हो जाएगा, जीरो पॉइंट फाइव यहाँ बच जाएगा, तो एक बटा बीस बराबर इधर हो गया जीरो पॉइंट फाइव और यहाँ से माइनस वन बाई are, तो minus zero point five by R, R का मान हो जाएगा माइनस टेन सेंटीमीटर। और यह माइनस साइन यह बताता है कि इसका जो वक्रता केंद्र है वह लेफ्ट साइड होगा। तो इस लेंस के उत्तल सतह की वक्रता त्रिज्या होगी टेन सेंटीमीटर। पांच का ख, एक दूरदर्शी है, उस दूरदर्शी का जो अभिदृश्यक लेंस की फोकस दूरी है 144 सेंटीमीटर, जो नेत्रिका है फोकस दूरी 6 सेंटीमीटर और उसकी आवर्धन क्षमता ज्ञात करनी है और नली की लंबाई। तो दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता minus F O upon F E, तो माइनस एक सौ चौवालीस बटा छह यानी माइनस चौबीस, और इसकी अभिदृश्यक और नेत्रिका के बीच की दूरी तो एल बराबर होता है F O plus F E, तो एक सौ चौवालीस प्लस छह यानी एक सौ पचास सेंटीमीटर। पांच का ग, एलईडी क्या है और इसका जो है पी, ये एलईडी का वीआई अभिलक्षणिक वक्र खींचिए। तो एलईडी क्या है? लाइट एमिटिंग डायोड, प्रकाश उत्सर्जक सेल। प्रकाश उत्सर्जक सेल एक विशिष्ट प्रकार का अधिक अपमिश्रित पीएन संधि डायोड होता है जो अग्र अभिनति में प्रकाश उत्सर्जित करता है। यह एक ऐसी युक्ति है जो अभिनति बैटरी से प्राप्त वैद्युत ऊर्जा को विकिरण ऊर्जा में परिवर्तित करती है। एलईडी का जो वीआई अभिलक्षणिक वक्र है, जो साधारण पीएन जंक्शन का वक्र होता है वीआई, वैसा ही होता है। तो एलईडी की जो आंतरिक वोल्टता से अधिक वोल्टता पर एलईडी में सुचारू रूप से वैद्युत धारा का प्रवाह होता है। यानी हम जब फॉरवर्ड वोल्टेज को एक निश्चित मान से आगे बढ़ाते हैं तब जो है एलईडी से लाइट जलना शुरू होता है, यानी प्रारंभ होता है।
ये इसका जो है सर्किट डायग्राम है और ये भी आई अभिलक्षणिक वक्र है। पाँच का घ, वैद्युत परिपथ संबंधी किरचॉफ के नियम की व्याख्या कीजिए। किरचॉफ के नियम की व्याख्या कीजिए, दोनों नियम। तो प्रथम नियम संधि अथवा धारा का नियम, जो कि समेशन आई बराबर आप ज़ीरो लिखते हैं, यानी आने वाली धाराओं और जाने वाली धाराओं का योग शून्य होता है। इसी तरह से द्वितीय नियम वोल्टता अथवा पास का नियम, तो किसी बंद परिपथ में, किसी बंद परिपथ में प्रत्येक बंद पास के विभिन्न खंडों में प्रवाहित होने वाली धारा और उसके संगत प्रतिरोधों के गुणनफलों का बीजगणितीय योग उस पास में कार्य करने वाले समस्त वैद्युत वाहक बलों के बीजगणितीय योग के बराबर होता है, यानी समेशन I R बराबर समेशन ई। और इसको इस तरह से हम एक एग्जाम्पल के रूप में इसे प्रदर्शित कर देंगे बंद पास के लिए। अब इसमें चलते समय इस बात का ध्यान रखेंगे कि जब धारा की दिशा में चलेंगे तो धनात्मक लेंगे और धारा के विपरीत चलेंगे तो धारा को ऋणात्मक लेंगे। इसी तरह से ये सेल के सिरे पर, सेल के सिरे पर जब हम जो है धारा की दिशा में चलते हैं तो इधर लेफ्ट साइड रखेंगे ना, एक ही तरफ अगर रखते हैं तो इसको माइनस लेकर के चलते हैं। तो इस तरह से माई ये I one R one minus I two R two और इधर लेफ्ट साइड रखेंगे तो माइनस आई ये माइनस ई वन और प्लस ई टू, यानी इसके निगेटिव सिरे से चलेंगे तो जिस सिरे से चलेंगे वो सिरा लिया जाता है, ऋण सिरे से चलेंगे तो ऋणात्मक और धन सिरे से चलेंगे तो धनात्मक लिया जाता है। यह ऊर्जा संरक्षण के नियम पर कार्य करता है और जो फर्स्ट वाला है वह आवेश संरक्षण के नियम पर, जो कि आप एक क्वेश्चन में ऊपर भी देखे हैं। इसका अथवा पार्ट है, एक वैद्युत चुंबकीय तरंग का समीकरण बी वाई बराबर eight into ten power minus six sine two into ten power eleven T plus three hundred pi X tesla दिया गया है। समीकरण होता है बी बराबर B naught sine omega T minus K X. अगर इससे कंपेयर करें तो B naught equals to eight into ten power minus six tesla, omega two into ten power eleven और के का मान थ्री हंड्रेड पाई। पूछा गया है तरंग दैर्ध्य और ई वाई पूछा गया है, तो लैम्डा बराबर टू पाई अपान के, तो two pi upon three hundred pi simplify करेंगे six point six seven ten power minus three metre. E naught equal to B naught C, C प्रकाश का वेग है, तो यहाँ से बी नाट का मान eight into ten power minus six और ये three into ten power eight, simplify करेंगे two point four ten power three volt per metre. और हमें ई वाई चाहिए, इस तरह समीकरण लिखना है तो क्या करेंगे, बाकी सब वही रहेगा। जो ये टर्म था स्टार्टिंग वाला बी का बी के लिए था तो ई का ई के लिए होगा, ई का मान कितना आ गया two point four ten power three sine, और ये ब्रैकेट की जो वैल्यू है ये पूरी वही रहेगी, इसकी यूनिट आ जाएगी वोल्ट पर मीटर। पांच का अंग, ई एन दिया गया है minus three point four E और एनवे कक्षा में इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा का सूत्र होता है माइनस तेरह दशमलव छह बटा एन स्क्वायर ई तो इसको इसके बराबर कर देंगे तो एन स्क्वायर बराबर माइनस तेरह दशमलव छह बटा माइनस तीन दशमलव चार कट कर देंगे, चार आ जाएगा, एन स्क्वायर बराबर चार तो एन बराबर टू। इसमें इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग पूछा है तो एल बराबर N H upon two pi होता है तो एन का मान टू हो गया, H upon two pi, two से टू कट गया, एच अपान पाई, एच का मान और पाई का मान रखेंगे, यह जाएगा two point one ten power minus thirty four kilogram metre square per second. खंड य, खंड य में पूछा है संधारित्र की धारिता के लिए परिभाषा और समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता के लिए व्यंजक। इसके लिए ये व्यंजक है। इसकी धारिता कैसे बढ़ाई जा सकती है? तो प्लेटों का क्षेत्रफल बढ़ाकर, प्लेटों के बीच की दूरी कम करके और प्लेटों के मध्य परावैद्युत पदार्थ को भर करके बढ़ाया जा सकता है। इसका अथवा पार्ट है कि रेखीय आवेश घनत्व से क्या तात्पर्य है और इसके आधार पर गॉस के नियम का प्रयोग करते हुए अनंत विस्तार की समतल आवेशित अचालक प्लेट के कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले आप परिभाषित कर देंगे रेखीय आवेश घनत्व। किसी एक समान आवेशित अनंत लंबाई के तार की प्रति एकांक लंबाई पर आवेश की मात्रा को रेखीय आवेश घनत्व कहते हैं, इसे लैम्डा से प्रदर्शित करते हैं। यदि एल लंबाई के चालक पर एक समान से वितरित आवेश क्यू है तो लैम्डा बराबर Q upon L coulomb per metre. और ये हम प्रूव कर देते हैं इसके लिए सूत्र ई डॉट डी ए का प्रयोग करके। सातवां न्यूमेरिकल पार्ट है। आर दिया गया है two into ten power minus ten metre, V दिया गया है three into ten power six metre per second और बी पूछ रहा है तो आई बराबर होता है क्यू बाई टी और क्यू बराबर ये टी बराबर क्या होगा, टी की जगह पर लिख सकते हैं हम सरकमफरेंस बटा velocity two pi R by V, ये वी ऊपर चला जाएगा तो ये V upon two pi R हो गया। धारावाही वृत्त के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता होती है बी बराबर mu naught I upon two R, तो आई का आई का मान जो है E V upon two pi R put कर देंगे। ये सिंप्लीफाई करने पर आएगा mu naught upon four pi into E V upon R square, ये वैल्यू पुट करेंगे तो आ जाएगा वन पॉइंट टू टेस्ला। दो समांतर धारावाही चालक के बीच लगने वाले बल के लिए सूत्र निर्मित कीजिए। तो ये ए और बी ये दो फिगर बनते हैं, एक में धारा एक ही दिशा में और दूसरे में धारा विपरीत दिशा में लेकर के और निकाला जाता है। तो किसी एक के लिए हम, हम यहाँ पर फाइंड कर लेंगे। तो क्या निकालते हैं, सबसे पहले निकालते हैं कि पहले में जो धारा जा रही है उसके कारण दूसरे वाले में चुंबकीय क्षेत्र, तो B one mu naught upon two pi I one upon R होगा। इसके कारण इस पर जो लग रहा है बल, यह बल हो जाएगा एफ बराबर I two B one L sine ninety, इसकी वैल्यू आ गई एफ का मान। इसी तरह से पर यूनिट लेंथ तो अपान एल कर देंगे, ये सूत्र निकल करके आ जाता है।
क्वेश्चन नंबर आठ, श्रेणी अनुनादी परिपथ किसे कहते हैं? तो वह परिपथ जिसमें आरोपित वोल्टेज की आवृत्ति परिपथ की स्वाभाविक आवृत्ति के बराबर होती है, श्रेणी अनुनादी परिपथ कहलाता है और इसमें वोल्टेज व धारा समान कला में होते हैं। ये फिगर हम बना देंगे और ये इंपीडेंस के लिए फार्मूला आ जाएगा और दोनों के बीच जो कलांतर होगा ये टेन फाइव से निकाल लेंगे। और पूछा गया कि अनुनादी परिपथ में, अनुनादी परिपथ में फ्रीक्वेंसी के लिए तो जब एक्सएल बराबर एक्ससी होता है उस स्थिति में अनुनादी यानी उस समय धारा अधिकतम हो जाती है। तो इस केस में एक्सएल बराबर एक्सी रखेंगे तो ओमेगा एल बराबर वन अपान ओमेगा सी, तो इससे एफ बराबर one upon two pi under root L C मिलता है और इसे ही अनुनादी फ्रीक्वेंसी कहते हैं। और अनुनादी आवृत्ति जो है प्रतिरोध पर निर्भर नहीं करती क्योंकि इस सूत्र में आर नहीं आता है। ये न्यूमेरिकल पार्ट है। यंग के एक प्रयोग में 4000 अंगस्ट्राम तरंगदैर्ध्य का प्रकाश प्रयोग करने पर 2 मीटर दूर स्थित पर्दे पर 0.6 मिलीमीटर चौड़ी फ्रिंज बनती है। यदि पूरे उपकरण को 1.5 अपवर्तनांक वाले द्रव में डुबा दिया जाए तो फ्रिंज की चौड़ाई ज्ञात कीजिए। तो लैम्डा डी और बीटा दिया गया है, तो बीटा बराबर होता है लैम्डा डी अपान डी, तो बीटा प्रोपोर्शनल लैम्डा। तो अगर हम दो फ्रिंज बिट्स की बात करें तो beta dash upon beta equals to lambda dash upon lambda और लैम्डा डैश अपान लैम्डा होता है वन अपान एन, एन का मान तीन बटा दो है, तो इस तरह से ये मिल जाएगा two upon three beta, beta का मान जीरो पॉइंट सिक्स दिया गया है, तो यह आ गया जीरो पॉइंट फोर एम एम। अर्थात पूरे उपकरण को अगर एक दशमलव पाँच अपवर्तनांक वाले द्रव में डुबा दिया जाएगा तो फ्रिंज की चौड़ाई घट करके जीरो पॉइंट सिक्स एम एम से जीरो पॉइंट फोर एम एम हो जाएगी। एनपीएन ट्रांजिस्टर में वैद्युत धारा के प्रवाह की व्याख्या कीजिए। ट्रांजिस्टर में आधार को पतला क्यों बनाया जाता है? पीएनपी ट्रांजिस्टर की तुलना में एनपीएन ट्रांजिस्टर अधिक उपयोगी होता है क्यों? तो ये हम पहले लिखेंगे एनपीएन ट्रांजिस्टर की क्रियाविधि, ये पहले फिगर बनाएँगे और फिगर बनाने के बाद इसका जो पूरा प्रोसेस है कैसे कार्य कर रहा है ये हम इसमें लिखेंगे। साथ में जो पूछा है कि ट्रांजिस्टर में आधार को पतला क्यों बनाते हैं, तो ट्रांजिस्टर में आधार को पतला इसलिए बनाया जाता है कि दोनों यानी उत्सर्जक और संग्राहक के बीच में यह आसानी से आवेश वाहक को जो है पार करा करके संग्राहक में भेज दे। फिर पूछ रहा है कि पीएनपी ट्रांजिस्टर में और एनपीएन ट्रांजिस्टर में एनपीएन सुपीरियर होता है क्यों? तो पीएनपी ट्रांजिस्टर में बहुसंख्यक आवेश वाहक कोटर होते हैं जबकि एनपीएन में इलेक्ट्रॉन होते हैं। इलेक्ट्रॉनों की जो गतिशीलता है वह कोटर से अधिक होती है, इसलिए एनपीएन ट्रांजिस्टर पीएनपी ट्रांजिस्टर की तुलना में अधिक उपयोगी होते हैं।
अथवा पार्ट में है, हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिका सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। तो इसे आपने पढ़ा है कि ये दो तीन इसके पॉइंट्स हैं, पास्टुलेट्स हैं, और इस पास्टुलेट पर फिर ये हम फिगर बना देते हैं प्रथम और द्वितीयक तरंगिका के लिए। और यहाँ पर तो ये पूछा नहीं है कि अपवर्तन और परावर्तन की व्याख्या, तो अगर अपवर्तन या परावर्तन की व्याख्या भी पूछता है तो इसी के आधार पर उसे हम व्याख्या उसकी कर देते हैं।